हेलो फ्रेंड्स, आपने प्रीवियस वीडियोस में ये फंक्शंस देखे थे आपने, time now, sorry now today और बाकी के जो टाइम फंक्शंस है और डेट फंक्शंस जो हमने देखे थे। और आज हम देखने वाले हैं ई डेट, ई मंथ, और आप यहाँ पे जो देख रहे हैं ये सेकंड पार्ट जो है हमारा वो आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, देखते हैं कि हम कैसे यूज़ कर सकते हैं ये फार्मूलाज हमारे वर्क के इसमें, या आप कोई भी आप वर्क कर रहे हो और आपको कोई कैलकुलेशंस करना है और डेट या फिर डेज के साथ, तो वो कैसे करना है हम देखते हैं। पहले हम देखेंगे ई डेट फंक्शन, ठीक है, equals E date tab auto complete करने के लिए, और स्टार्ट डेट होगी ये जो हमारे लेफ्ट सेल है, कॉमा, और यहाँ पे मंथ पूछ रहा है। यहाँ पे अगर मैं वन अगर लूँगा, ठीक है, तो अभी हमारा जून है, जून, तो अब वन हमने लिया है तो वो नेक्स्ट मंथ का सेम डेट हमें शो करेगा, ठीक है।
July 4, 1990.
और अभी हम नेक्स्ट यहाँ पे लेंगे ई डेट स्टार्ट डेट, और यहाँ पे अगर मैं टू ले अगर टू लेता हूँ तो वो टू मंथ्स बाद की जो डेट है वो हमें शो करेगी, ठीक है। अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं मंथ दिसंबर है, तो हमें फेब की ट्वेंटी फोर्थ डेट वहाँ पे शो करनी चाहिए,
February 24, 1987.
ठीक है। और अगर हम माइनस में अगर वैल्यूज़ लेते हैं ई डेट स्टार्ट डेट, तो हम वन लेते हैं तो क्या होता है वो वन मंथ आगे जाता है। अगर माइनस वन अगर करता हूँ तो वो वन मंथ पीछे चला जाएगा, ठीक है,
February 9, 1999.
ठीक है। अभी यहाँ पे मार्च है तो उसने फेब्रुअरी शो किया है। तो ऐसे ही हम प्लस माइनस करके आ, मतलब वैल्यूज़ लेके जितने भी हमें प्लस में चाहिए उतने या माइनस में हम नंबर वहाँ पे डाल के आ, जो हमें आउटपुट चाहिए, जो रिजल्ट चाहिए वो हम ई डेट के यूज़ करके, ई डेट का यूज़ करके हम वहाँ पे शो कर सकते हैं। नेक्स्ट फंक्शन है हमारा ई ओ मंथ, ठीक है, end of the month, end of the month equals E O M E O month tab auto complete करने के लिए। स्टार्ट डेट हमारी ये ले, लेफ्ट सेल में जो है वो, और कॉमा दे के वन मंथ अगर मैं वन अगर शो करता हूँ सेम ई डेट के जैसा ही, लेकिन वो नेक्स्ट मंथ की जो लास्ट डेट है वो हमें यहाँ पे शो करेगा, ठीक है।
July 31, 1990.
अभी ये जून है, ये जून है, हमें जुलाई की जो लास्ट डेट है वो मंथ की वो शो कर रहा है, मतलब एंड ऑफ द मंथ, मतलब वो मंथ की जो जो भी एंड डेट होगी वो हमें शो करेगा, ठीक है। इक्वल्स End of the month start date comma और अभी सेम माइनस वन जो लास्ट मंथ है दिसंबर का जो पिछला मंथ है उसकी जो अभी लास्ट डेट है वो अभी शो करेगा।
November 30th, 1986.
ठीक है, तो ये था एंड ऑफ द मंथ। और हम नेक्स्ट देखेंगे work day and work day international. ठीक है, workday फंक्शन जो है, आ, समझ लो हमने कोई काम आज स्टार्ट किया है और हमें वो फिनिश करने के लिए 21 डेज है हमारे पास, तो वो 21 डेज के बाद कौन सी डेट आएगी वो हमें workday का यूज़ करके पता चल सकता है। ठीक है, तो देखते हैं कैसे यूज़ करना है। और यहाँ पे आप जैसे कि देख रहे हैं स्टार्ट डेट, हम यहाँ पे जॉब स्टार्ट कर रहे हैं और डेज मतलब इतने डेज का हमें वर्क दिया, मतलब इतने डेज में हमें वो फिनिश करना है। और यहाँ पे आप, हम मैंने यहाँ पे सिंपल जो है विदाउट workday यूज़ किए हुए, मतलब जो हमारी डेट है जो हमने ऐड किए, जो स्टार्ट डेट है उसमें मैंने इतने डेज ऐड किए तो उतने डेज बाद की वो डेट शो करेगा। ठीक है, लेकिन जैसे कि कोई आप कंपनी में काम कर रहे हो तो वहाँ पे हॉलीडे मतलब वीकेंड्स आते हैं, सैटरडे संडे ऑफ होता है, तो वो उन उन डेज का कोई काम नहीं होता, तो हमें वो मतलब काउंट नहीं करने होते। ठीक है, तो उसके लिए हम workday यूज़ करते हैं। अगर हम ऐसे यहाँ पे कैसे हम कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि 21 डेज में कितने सैटरडे संडे आ रहे हैं, तो उसके लिए काफ़ी लंबा चौड़ा फार्मूला यूज़ करना होगा, लेकिन workday हमें काफ़ी शॉर्ट में वो आ, काम करता है। तो देखते हैं workday. अभी स्टार्ट डेट, स्टार्ट डेट हमारी ये है और यहाँ पे डेज पूछ रहा है, तो हमारे जो डेज है यहाँ पे 21 डेज और हॉलीडे, और यहाँ पे हॉलीडे जो है जैसे कि कोई गवर्नमेंट हॉलीडेज होता है, ठीक है, वो हॉलीडेज यहाँ पे मांग रहा है और वह बाय डिफ़ॉल्ट ये सैटरडे संडे काउंट करेगा। ठीक है,
December 30th, 2014.
देखिए यहाँ पे उसने थर्टीएथ दिसंबर यहाँ पे शो कर रहा है, जबकि यहाँ पे हमने फाइनल डेट ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर थी। ठीक है, अभी जो नेक्स्ट फंक्शन है workday इंटरनेशनल, ठीक है, इक्वल्स workday, और यहाँ पे आप जो देख रहे हैं international I N T L dot I N T L, वो हमें सिलेक्ट करना है। स्टार्ट डेट कॉमा डेज, कॉमा यहाँ पे आपको पूछ रहा है वीकेंड। अब कई कोई कई कई कंट्रीज़ में अलग अलग वीकेंड्स होते हैं। आप अरब कंट्रीज़ में जाओगे वहाँ पे फ्राइडे फ्राइडे होता है ओनली, कोई फ्राइडे सैटरडे होता है। तो मैं यहाँ पे जो यहाँ पे संडे ओनली है मैं वो सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। और हमारा कोई एक्स्ट्रा हॉलीडे नहीं है इसलिए मैं क्लोज करूँगा।
December 25, 2014.
तो देखिए यहाँ पे उसने ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर शो कर रहा है, ओके। और अभी हम देखेंगे एक एग्जांपल विथ जो एक्स्ट्रा हॉलीडे गवर्नमेंट हॉलीडे जो है, एक्सेप्ट सैटरडे संडे के अलावा जो है हॉलीडे वो हम देखेंगे, जो weekdays में आता है। इक्वल्स workday हमारी स्टार्ट डेट कॉमा जो डेज है और हॉलीडे वाला जो है वो सिलेक्ट करना है,
December 31, 2014.
ठीक है। देखिए आपने यहाँ पे थर्टी वन और यहाँ पे जो था वो थर्टी था, एक डे उसने ऐड कर लिया कि नहीं इसके उस जो डेज है उसके बीच में एक हॉलीडे आ रहा है तो हमारा काम एक दिन और बढ़ जाएगा, मतलब एक डेट और बढ़ जाएगी, ठीक है। और workday इंटरनेशनल देखते हैं हम, work day international start date days, और यहाँ पे हमने लिया था संडे ओनली, तो मैं यहाँ पे भी संडे ओनली लूँगा, कॉमा, और जो हमारा हॉलीडे है वो,
December 26, 2014.
ठीक है। यहाँ पे भी उसने एक डे इंक्रीमेंट किया, इंक्रीज किया है, ठीक है। और अभी नेक्स्ट है net working days. Net working days क्या करेगा, यहाँ पे आपने देखा कि वो उतने दिनों बाद की वो डेट शो कर रहा है। नेट वर्किंग डेज में आपको नंबर ऑफ डेज रिटर्न करेगा कि आपका काम इतने दिन, मतलब स्टार्ट डेट और एंड डेट ये दिए तो आपका एक्चुअल जो वर्क डेज होंगे वो इतने, मतलब एक्चुअल वर्क डेज आपको वो शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे स्टार्ट डेट और एंड डेट की है मैंने, यहाँ पे जो एंड डेट है उसमें से स्टार्ट डेट माइनस की है तो वो यहाँ पे थर्टी डेज शो कर रहा है। उसमें से कोई उसने जो मतलब वीक weekdays और जो हॉलीडेज होते हैं, जो वीकेंड्स होते हैं सैटरडे संडे, वो भी उसने पकड़ के यहाँ पे शो कर रहा है। तो इक्वल्स नेट वर्क डेज, हमारी ये start date comma end date, और यहाँ पे कोई हॉलीडे नहीं है इसलिए मैं क्लोज करूँगा। तो ये भी by default Saturday Sunday count नहीं करेगा, उसे इंक्लूड नहीं करेगा, ठीक है।
23.
अभी नेक्स्ट है network days dot I N T L international, Start date comma end date और यहाँ पे भी मैं मंडे लेता हूँ ऑफ और मैं क्लोज करता हूँ क्योंकि कोई हॉलीडेज नहीं है एक्स्ट्रा।
26,
तो यहाँ पे 26 उसने शो किया। 26 डेज आपका ये डेट तक आपके 26 डेज आई मीन एक्चुअल जो वर्किंग डेज है वो होते हैं। और अभी जो नेक्स्ट है विथ हॉलीडे, अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं दो हॉलीडेज है 15 और 19। तो हम देखते हैं equals net work days start date comma end date. और यहाँ पे हॉलीडेज के लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कॉमा या सेपरेटेड ऐसा कुछ नहीं है, तो आपको यहाँ पे वो रेंज सिलेक्ट करनी है, ठीक है। इसे मैं क्लोज करता हूँ
21,
और यहाँ पे उसने 21, यहाँ पे 23 थे तो यहाँ पे दो हॉलीडेज आए हैं बीच में इसलिए, और दो कम दिन उसने शो किए वहाँ पे 21 डेज। और नेक्स्ट है network days dot I N T L international tab start date comma end date, ठीक है। और यहाँ पे जो हॉलीडे पूछा है, जो मैं यहाँ पे मंडे ही लूँगा, जो हमने यहाँ पे मंडे लिया था, कॉमा, और जो हॉलीडेज है मैं रेंज सिलेक्ट करता हूँ और क्लोज ब्रैकेट,
25,
और यहाँ पे 25 शो किया है उसने, ठीक है। और यहाँ पे 25 क्यों शो किया है, क्योंकि हमने यहाँ पे मंडे ऑफ लिया था, तो इन दोनों में से कोई जो डेट है वो मंडे होंगी, इसलिए उसने यहाँ पे एक ही दिन माइनस किया। आप अगर आपको देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फॉर्मेट चेंज करके देख सकते हैं। ये देखिए जो फर्स्ट डेट है वही मंडे है इसमें, तो इसलिए उसने एक ही दिन माइनस किया कि ऑलरेडी ये मंडे को ही हॉलीडे आ रहा है। और नेक्स्ट है अभी डेज 360, डेज 360, अ, ये, अ, जो ईयर के जो डेट है वो काउंट करता है कि जो ये डेट है उस ईयर में मतलब कौन से नंबर का डे है, ठीक है, या फिर हाँ बस वैसे ही काउंट करेगा वो। और लेकिन वो जो है जनवरी को है, यहाँ पे जो, अ, दो मेथड है, एक यूएस मेथड है और एक यूरोपियन मेथड है। तो देखते हैं हम कैसे यूज़ करना है। Day three days three sixty equals days, यहाँ पे आप तो नोट भी देख सकते हैं, स्टार्ट डेट और एंड डेट कॉमा, और यहाँ पे मैंने यहाँ पे हेडिंग दिया है यूएस मेथड, इसलिए मैं यूएस मेथड लेता हूँ और इसे क्लोज कर दूंगा।
0.
और यहाँ पे ज़ीरो शो कर रहा है क्योंकि यहाँ पे स्टार्ट डेट और एंड डेट जो है वो सेम है, तो उसे वो शो ही करेगा, मतलब ज़ीरो ही बताएगा, क्योंकि ये फर्स्ट जो ईयर का फर्स्ट डे है उसे वन नहीं शो करेगा, वो ज़ीरो ही शो करेगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे अगर सेकंड जैन लेता हूँ तो वो यहाँ पे वन शो करेगा, ठीक है।
January 2nd, 2015.
और मैं यहाँ पे फिल डाउन करता हूँ तो उसने यहाँ पे जो डेज है वो यहाँ पे शो कर दिए है, मतलब जो स्टार्ट डेट है, मतलब अगस्त थर्टी फर्स्ट से दिसंबर थर्टी फर्स्ट कितने डेज होते हैं, तो यहाँ पे उसने वो शो किया है वन ट्वेंटी डेज। और जैसे ही मैं यहाँ पे अभी कुछ चेंजेस करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टार्ट डेट डेट मेरी ग्रेटर देन एंड डेट है, ठीक है, जनवरी फर्स्ट, और इसमें और दिसंबर क्या है उस ईयर का लास्ट डेट है, और ये एंड डेट जो है उस ईयर का फर्स्ट डेट है, तो उसने माइनस थ्री फिफ्टी नाइन मतलब थ्री सिक्सटी डेज, क्योंकि वो फर्स्ट डे जो है वो ज़ीरो में काउंट करता है इसलिए। अगर मैं यहाँ पे, अगर मैं ये डेट जो है एंड डेट मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और जो ये फर्स्ट जैन है मैं यहाँ पे लेता हूँ, तो वो आपको करेक्ट शो करेगा थ्री सिक्सटी डेज। ओके, और अभी नेक्स्ट है European method days, start date end date, और यूरोपियन मेथड के लिए वहाँ पे ट्रू यूज़ करना है,
0.
और यहाँ पे भी सेम ज़ीरो ही शो करेगा, लेकिन इसमें एक चेंज क्या है, अगर कोई मंथ थर्टी वन डेज का है तो उसे वो थर्टी डेज का काउंट करेगा। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि one first Jan to thirty first Jan यहाँ पे थर्टी डेज शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे वो ट्वेंटी नाइन डेज हमें शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे आप नोट में देख सकते हैं यूरोपियन जो स्टार्टिंग यूरोपियन मेथड है, starting dates and ending dates that occur on the thirty first day of the month become equal to the thirtieth day. Okay, तो ये है यूरोपियन मेथड और यूएस मेथड डेज थ्री सिक्सटी का। तो हमने जो डेट से रिलेटेड जो भी है, डेट या टाइम से हमने ऑलमोस्ट पूरा कवर कर लिया है, जो बेसिक्स है वो, ठीक है। और ये आप सेम शीट जो डिस्क्रिप्शन में नोट है वहाँ से लिंक है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीक के साथ, बाय बाय।